राजधानी दिल्ली एनसीआर में तेजी से eye Flu का प्रकोप बढ़ रहा है। Eye Flu को कंजंक्टिवाइटिस या फिर पिंक आइज की समस्या के रूप में भी जाना जाता है। आंखों में होने वाला ये संक्रमण बैक्टीरियल या वायरल दोनों प्रकार का हो सकता है। डॉक्टर कहते हैं, राजधानी दिल्ली में आई बाढ़ और बारिश के कारण अचानक आंखों की इस बीमारी का खतरा काफी बढ़ गया है। सभी लोगों को व्यक्तिगत स्वच्छता को लेकर विशेष सावधानी बरतते रहने की आवश्यकता होती है। डॉट कंजक्टिवाइटिस या पिंक आइज की समस्या के कारण आंखों में लालिमा, खुजली और पानी आते रहने की समस्या होती रहती है। ज्यादातर मामलों में इसके लक्षण हल्के होते हैं, पर कुछ स्थितियों में इसके गंभीर रूप लेने का भी खतरा हो सकता है। आइए स्वास्थ्य विशेषज्ञ से इसके कारण और बचाव के बारे में विस्तार से समझते हैं। डॉट एक डॉक्टर इसके लक्षणों की जांच करके और आंखों की खुजली, लालिमा, सूजन आदि से संबंधित कुछ प्रश्न पूछकर कंजंक्टिविटीज का निदान कर सकता है। जलन और एलर्जी कंजंक्टिविटीज के लिए उपचार एक संक्रमण से अलग है। इन्फेक्टिव कंजंक्टिविटीज के कुछ मामलों में उपचार के बिना कुछ दिनों से दो सप्ताह के भीतर निर्धारित किया जाता है, लेकिन कुछ में एक महीने तक का समय लग सकता है। बैक्टीरियल कंजंक्टिविटीज के लिए एंटीबायोटिक्स रिकवरी के समय को कम कर सकते हैं और दूसरों को संक्रमण की सीमा कम कर सकते हैं। यदि इसके लक्षण दो सप्ताह या उससे अधिक समय तक बने रहते हैं तो मरीज को अपने चिकित्सक को दिखाना चाहिए, जो उसके निदान का पुनर्मूल्यांकन करेगा और उपचार में सुधार करेगा। लैब में जांच के लिए डॉक्टर संक्रमित आंख से स्वैब ले सकते हैं, ताकि यह समझा जा सके कि किस प्रकार के जीवाणु संक्रमण पैदा कर रहे हैं और उसका उचित उपचार हो सके। लेकिन ज्यादातर डॉक्टर इस तरह की जांच नहीं कराते हैं। डॉट इन्फेक्टिव कंजंक्टिविटीज होने की संभावना को दूर या कम किया जा सकता है अगर आप नीचे दिए गए बिंदुओं पर ध्यान दें। आंखों को छूना या रगड़ना नहीं है। डॉट हाथों को नियमित रूप से साबुन और गर्म पानी से धोएं या हैंड सैनिटाइजर का उपयोग करें। हमेशा सोने से पहले कॉन्टैक्ट लेंस हटा दे। डॉट चश्मा साफ रखें। अलग अलग लोगों के साथ अपना सामान जैसे तौलिया, तकिया, मेकअप, कॉन्टैक्ट लेंस आदि साझा ना करें। डॉट स्विमिंग पूल में चश्मे का उपयोग करें और संक्रमण होने पर तैराकी ना करें। डॉट उस पानी में तैरने से बचें जिसमें रेगुलर क्लोरिनेशन हो। आंखों को दिन में दो से तीन बार ताज़े पानी से साफ करें। डॉट पहले से ही इस्तेमाल किए गए तौलिए या रूमाल के इस्तेमाल से बचें।